हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है एकता। तुम्हें जो पसंद है वो ले लो, सिप्रा ने अपनी नई नवेली देवरानी रोमी से कहा। नहीं भाभी, मेरे पास तो सब कुछ है, मैं तो ऐसे ही देख रही थी, रोमी ने कहा। ऐसी कोई बात नहीं सोचने वाली, ले लो जो तुम्हें पसंद है, मैं कह रही हूँ ना, सिप्रा ने कहा। सिप्रा के बहुत जोर डालने पर रोमी ने एक ईयर रिंग और क्लिप्स अपने लिए लिया। दोनों देवरानी जेठानी घर आईं, बात आई गई हो गई। एक हफ्ते बाद सिप्रा ने कहा, मैं अपने ब्लाउज सिलवाने जा रही हूँ, तुम्हें भी देना है तो दे दो। नहीं भाभी, मेरे पास तो अभी कई साड़ियाँ और ब्लाउज हैं जिसे मैंने खोला तक नहीं है, रोमी ने कहा। अरे तुम नादान हो और नादान ही रहोगी। औरत के पास कितनी भी साड़ियाँ और ब्लाउज हों, पर जब कहीं जाना होता है तब उसके पास कुछ पहनने को नहीं होता। इसलिए जिस साड़ी के ब्लाउज ना हो उसे मुझे दे दो, मैं अपने साथ साथ तुम्हारे भी सिलवा दूंगी, सिप्रा ने कहा। रोमी सिप्रा की बात टाल नहीं सकी और उसने अपने दो ब्लाउज सिलने को दे दिए। एक दिन दोपहर में सिप्रा अपनी सासू माँ सुनीता जी से बात कर रही थी। पता है मम्मी जी, रोमी का हाथ तो बहुत छूटा है, उसे पैसों की कोई कदर ही नहीं। अभी अभी शादी हुई है उसकी, तो उसके पास सब चीज़ें नई के नई होंगी, फिर भी उसने उस दिन ईयर रिंग और क्लिप्स लिए, मैं उसे मना नहीं कर सकी। और तो और मम्मी जी, मेरे साथ साथ उसने अपने लिए ब्लाउज भी सिलवाए। अब आप ही बताइए कि मैं उसे कैसे मना करूं। अगर मना करती हूं तो घर की इज्जत खराब हो जाएगी और ऊपर से उसे बुरा लगेगा वो अलग। अच्छा ये बात है, तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया, मैं उसे अपने घर के नियमों के बारे में बताती, सुनीता जी ने गुस्से में आते हुए कहा। मैं कैसे बता सकती हूँ आपको, घर की इज्जत और सम्मान के साथ साथ उसे बुरा नहीं लगे वो भी तो देखना था मुझे, सिप्रा ने मुंह बनाते हुए कहा। तभी रोमी सुनीता जी को चाय देने आई है तो उसने सब सुन लिया था। उसे अब झूठ बर्दाश्त नहीं हो रहा था, तो फटाक से दरवाज़ा खोल अंदर आकर चाय का कप सुनीता जी के हाथों में थमाते हुए कहा, जिस तरह आप बता रही हैं वैसे ही। छोटी बहू, ये तुम्हारी जेठानी है, उसे इज्जत से पेश आओ, सुनीता जी ने गुस्से में कहा। मम्मी जी माफ़ कीजिएगा, पर जहां नई बहू को अपनापन और प्यार देने की बजाय घर वालों को उसके विरुद्ध भड़काया जाए तो परिवार में कहां से आएगी एकजुटता। मैंने तो कुछ भी लेने से मना किया था, पर भाभी ने इतना जोर दिया कि आखिर मुझे कुछ लेना ही पड़ा और ब्लाउज भी उनके कहने पर ही मैंने सिलवाने के लिए दिए थे। भाभी, मैंने आप पर आंख मूंद कर विश्वास किया और आपने मुझे इसका क्या सिला दिया। मम्मी जी, मैं भी पढ़ी लिखी हूँ और मध्यम वर्ग से हूँ, तो इतना तो पता है कि अभी अभी शादी हुई है तो कितना खर्चा हुआ होगा। अगर मुझे घर और परिवार में आप सबका समर्थन और सहयोग चाहिए, मैं यहाँ घर की एकता और एकजुटता बनाए रखने के लिए आई हूँ, उसे तोड़ने नहीं। रोमी कहते कहते रो पड़ी। उसके आंसू देखकर सिप्रा को अपनी गलती का एहसास होने लगा। वो नीची निगाहें कर वहां ही खड़ी रही। सुनीता जी ने रोमी के आंसू पोंछते हुए गले लगाते हुए कहा, बेटी मुझे माफ़ कर दो, बिना सच्चाई जाने मैंने तुम्हारे लिए अपने मन में गलत सोच लिया और गुस्सा हुई।
मैं भी चाहती हूँ कि तुम दोनों आपस में प्यार और अपनेपन से एक साथ रहो और एक दूसरे का विश्वास मत तोड़ो। मम्मी जी, मुझे माफ़ कर दीजिएगा, देवरानी को नीचा दिखाने की कोशिश में खुद ही नीचे गिर गई। आइंदा से ऐसी गलती नहीं करूँगी। रोमी को अपनी छोटी बहन की भांति समझकर उसे इतना प्यार और अपनापन दूंगी कि वो अपना मायका भूल जाए और इस परिवार की एकता और एकजुटता बनाए रखूंगी। आंखों में आंसू लिए शिप्रा ने कहा। आशा करती हूँ दोस्तों, आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।